नवस्कार दा निउस पोश्ट देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ समीर जहारखन में माफिया, अपरादी और उग्रुवादियों की लगतार पुलिस अब कमर तोड़ रही है उन पर सिकंजा कस रही है अगर हम बात करें इसी कड़ी में आज पीलेफाई का सुप्रीमो कुख्यात उग्रुवादी 25 लाग का इनाम जिस पर जहारखन पुलिस और 5 लाग का इनाम एनाईये ने खोशित कर रहा था दिनेस गोप जिसके नाम से ही लोग फर रहा उठते थे आज उसे नेपाल के काटमांडू से दबोच लिया है मता दे कि दिनेस गोप पर दर्चनों मामले दर जाये कई बड़ी मुट भेड की घटना में दिनेस गोप सामिल था लेकिन लगतार जो पुलिसिया दविस पड़ रहे थी और लगतार चाहे वह एनाईये च्छापे मारी कर रहे थी या बात कर जहारखन पुलिस के और बिहार पुलिस भी लगतार दिनेस गोप के लिए गिरफतारी के लिए च्छापे मारी कर रहे थी इसी दोरान आज सुबह सूचना NIA को मिली थी कि वह काटमांडू जो नेपाल का इलाका है वहाँ छुपकर बैठा हुआ और वहीं से तबाम जो उब्रुबात की गतिवीदी है अपने गुर्गों के दोरा अज्याम दिवाता था तो ऐसे ही जैसे ही सुचना मिली तो तमाम जो छारकंड पुलिस की टीम हो या फिर NIA की टीम हो वह आज एहले सुबह काटमांडू पहुचे और वहाँ से एक घर में दिनेश गुप छुपकर बैठा हुआ था और लगतार नेपाल में कई दिनों से रह रहा था हर दिन वह लोकेशन अपना चेंज करा था यही कारण था कि उसे दबोचने में NIA और जहारकंड पुलिस को लंबा वक्त लग गया लेकिन आज उसे वहां से गिरवतार कर NIA की टीम दिल्ली लेकर पहुची है और दिल्ली दफ्तर में जो कागजी परकिरिया है और कुछ कुछ ताज कंप्लीट होगी कागजी परकिरिया पुरी होगी उसके बाद देर रात तक दिनेश कोफ को राची लाने की उंबीच जताई जा रही है अगर हम बात दिनेश कोफ की करें तो दिनेश का आतंग इतना था कि राची, कूटी, सिम्डेगा, गुमला, इतना इलाके में इसका आतंग इतना जादा था कि इसके नाम से ही लोग खौक काते थे, कई बड़ी मूड भीड पुलिस के साथ जंगलों में होई, चाहे वकपूती की हो, लोहरदग्दा की हो, गुमला के जंगलों में होई, लेकिन हर बार यह जंगल का फाइदा उठा कर भागने में सफल होता था, हर बार पुलिस के हाथ खाली होते थे, इसके छोटे गुर्गे जरूर दबचो जाते थे, लेकिन दिनेज गुप इतना सातिर था कि अब भाग निकलता था, और अब दिनेज गुप गिरफतार हो गया है, तो संभौता उमीद है कि जोई अग अगर हम बात करें तो जो इसका दाहिना हाथ बताया जाता था, चूहा नाम उसका था, उसे भी जर्यागर फारा छेतर से गिरफतार किया गया था, या फिर बात करें लाखा पान की, जो तमाम चीजों को उगरवादी संगठर को एकटा कर चलाता था, इसका निर्देश पर नाम पर चाहे वह बिल्डर्स हो, ठेकेदार हो या बड़े कारोबारी हो, उसे बड़ी मोटी रकम वसूली की जाती थी, और अभी कल की ही बात करें तो राची के गोंदा थाला इलाके से एक ठेकेदार से दो एक ए 47 की मांग की गई थी दिदेश गोप के नाम पर और नहीं मामले दर्जा और NIA भी इस पर हिनाब खोशित कर रखा था, इसी से आप अंदाया लगा सकते हैं कि दिनेश को कितना खुख्यात था, यह तमाम जो दिनेश गोप के गोप के गोप के गोप के पैसा जो लेवी का वसूलते थे उससे विदेशी हतियार खरीते थे, लगजरी गाड़ या BMW हो थार हो वो भी थार अलग तरीके की मोडिफाइक हुए और विदेशी हतियारों के फूर्टवेस बरामद हुए थे, इन दमान चीजों को देख कर वे पुलिस पुरी तरह से अलर्ट परती कि यह संगठन को जल्लक कत्म नहीं किया गया, सिकंजा नहीं कसा ग